इस निर्ने का फैसला पूरी बेल जूरिस्पूडेंस पर पड़ेगा ना कि only excise matters में बाकी भी AD, CBI के जो matters हैं उसमें इसका फाइदा होगा because Honorable Supreme Court ने, मैंने अभी पूरी जज्जमेंट पड़ी नहीं है Learned Trial Court और Learned Honorable High Court को एक स्ट्रिक व्यू लेना चाहिए और बेल देनी चाहिए और डिस्मिस नहीं करनी चाहिए because इस से सुप्रीम कोर्ट का बर्डन बढ़ता है बेल आप्लिकेशन में सर जो मुष्मंतरी है अर्मिन के जिवाल तो उन्हें यहां से ही विज़ उनको बेल मुझी रगुलर बेल मने लॉंडरिंग मामुझी में लेकिन उनकी बेल को एडी ने चाहिए तो इस उनके इस रवयी पर आफ प्या कहना है तो जा कि इस रवयी पर आफ चाहिए है अभी लंडिक जिसको कैंचिल कराने के लिए गई है इडी क्या उसके पैसले कर भी कोई असर पढ़ने वाला है अधिनेटली सुप्रीम कोट ने एक बहुत ही अच्छा व्यू लिया है देट बेल is the right and jail is an exception एक प्रीवियर जज्जमेंट थी सुप्रीम कोट की गुडी कांता के 1979 उसको मद्दे नजर अखते हुए and सुप्रीम कोट ने काया है कि यही प्रिंसिपल होना चाहिए and this should weigh on the court's mind while deciding bill application कर दो कर दो कर दो कर दो